नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BK Allrounder चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Necfolic Forte syrup के बारे में पूरी जानकारी। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है कि आप वीडियो में अंत तक बने रहें, जिससे कि आपको वीडियो के बारे में पूरी जानकारी मिल सके और सिरप के बारे में आपको पूरा मालूम हो सके। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर जरूर दबा दें, जिससे कि आने वाले हर नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है iron folic acid vitamin B twelve with minerals syrup Necfolic Forte. और दोस्तों ये जो पैक होता है वो तीन सौ एम एल का पैक है। और और इसका दोस्तों जो रेट है वो दो सौ चालीस रुपये इसका रेट है। और Nectar bio pharma private limited company इसको बनाती है, Nectar international business development office. तो दोस्तों इसके द्वारा इसको बनाया गया है। और दोस्तों इसका जो साल्ट होता है वो iron folic acid vitamin B twelve with minerals syrup ये होती है। बात कर लेते हैं कि किन किन समस्याओं में आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए और किन लोगों को इसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों ये सबसे सही जो महिलाएं गर्भवती हैं और उनके खून की कमी हो है, जो कि अक्सर हो जाती है, तो महिलाओं को यदि एनीमिया है, खून की कमी है, हाथ पैरों में झंझनाहट होती है, भूख सही नहीं लगती है, तो ऐसी किसी भी समस्या में यदि महिलाएं इस सिरप का इस्तेमाल करती हैं, जो गर्भवती हैं वो, उनके लिए ये बहुत ही रामबाण सिरप होती है, बहुत ही बढ़िया काम करती है, उनके लिए बहुत ही अच्छी सिरप ये साबित होती है। उनको इसका इस्तेमाल करने से भूख भी बढ़िया लगती है और चक्कर भी नहीं आता है, कमजोरी भी दूर हो जाती है और खून की जो कमी की समस्या है वो भी सही हो जाती है। और धीरे धीरे एनीमिया और अगर पीलिया भी है तो वो भी धीरे धीरे सही हो जाती है। तो हालांकि इसका इस्तेमाल सभी लोग कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इसका इस्तेमाल केवल गर्भवती महिलाएं ही कर सकती हैं, इसका इस्तेमाल सभी लोग कर सकते हैं। और किसी को भी यदि भूख नहीं लगती है, कमजोरी है, चक्कर आता है, आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है, हाथ पैरों में सूजन है, भूख अच्छी नहीं लगती है, या शरीर सुस्त रहता है, शरीर में खून की कमी है, एनीमिया की दिक्कत है, या आर बी सी कम हो गए हैं, मतलब पीलिया की शिकायत है, तो इनमें से यदि कोई भी समस्या है तो इस सिरप का इस्तेमाल आप डॉक्टर की देखरेख और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार आराम से कर सकते हैं। और दोस्तों बात कर लें इसकी डोज की, तो जो लोग पंद्रह साल से ऊपर के हैं उनको साढ़े सात एम एल सिरप सुबह, साढ़े सात एम एल सिरप शाम को पीनी चाहिए। इसमें जो ढक्कन लगा है दोस्तों, सिरप में जो ढक्कन लगा है उस ढक्कन से तीन ढक्कन दवाई सुबह और तीन ढक्कन दवाई शाम को खाना खाने के बाद पी लेनी चाहिए। इसको दोस्तों पीने से पहले इसको हिलाना बहुत ज़रूरी है। शीशी को हिलाकर ही दवाई पिएं, जिससे कि इसमें जो तत्व नीचे बैठ जाते हैं वो अच्छी तरह से घुल जाएं और आपको उसकी बराबर मात्रा मिल सके। और दोस्तों महिला पुरुष जो भी अठारह साल से ऊपर के हैं उनको साढ़े सात एम एल सिरप सुबह, साढ़े सात एम एल सिरप शाम को। और जो लोग बारह से अठारह के हैं उनको पाँच एम एल सिरप सुबह, पाँच एम एल सिरप शाम को इस्तेमाल करनी चाहिए, डॉक्टर की देखरेख और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। ये देखिए, ये पैक इस डिब्बे के अंदर निकलता है, ये इसकी बोतल होती है और तीन सौ एम एल का ये पैक होता है। ये जो ढक्कन है दोस्तों, इससे ही आपको तीन ढक्कन सुबह, तीन ढक्कन शाम को पीने हैं यदि आपकी उम्र अठारह साल से ऊपर की है तो। और यदि आप बारह से अठारह के बीच के हैं तो आपको दो ढक्कन सुबह और दो ढक्कन शाम को, मतलब पाँच एम एल सुबह, पाँच एम एल शाम को पीनी चाहिए। और दोस्तों एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें, किसी भी दवाई का इस्तेमाल करने से पहले या इस सिरप का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह, अपने डॉक्टर से राय मशवरा जरूर ले लें। अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही इस दवा या किसी भी दवाई का इस्तेमाल करें। ये जो मैंने आपको इस सिरप का वीडियो बना के जो जानकारी दी है, ये केवल आपका नॉलेज बढ़ाने के लिए, ना कि इसलिए कि आप इसका इस्तेमाल अपनी मर्जी से घर पर करने लगें। यह आपके लिए हानिकारक हो सकता है। अपनी मर्जी से किसी भी दवाई का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों हमारे चैनल पर आपको दवाइयों के बारे में ऐसे ही लेटेस्ट और नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहती हैं। तो आपसे अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि हमारे चैनल पर आने वाली हर नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे और आप उसका लाभ उठा सकें, आपका नॉलेज बढ़ सके। और दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल बच्चे कर सकते हैं या नहीं, बहुत से लोग हमसे ये पूछते हैं। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल बच्चे भी कर सकते हैं जो पाँच से बारह साल के हैं, लेकिन बच्चों को इस सिरप का इस्तेमाल कराने से पहले किसी पीडियाट्रिक फिजिशियन, बच्चों के डॉक्टर जो होते हैं, उनसे सलाह मशवरा करने के बाद ही इसका इस्तेमाल बच्चों को कराएं। अपनी मर्जी से बच्चों को इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी ना कराएं, यह आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। और बात कर लें दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो वैसे तो इसका साइड इफ़ेक्ट कुछ भी नहीं देखा गया है, लेकिन कुछ लोगों को इस सिरप को पीने से लूज मोशन की समस्या हो जाती है, बार बार शौचालय के लिए जाना पड़ता है। यदि ऐसी कोई भी समस्या आपको होती है तो आप इस सिरप का इस्तेमाल रोककर तुरंत ही अपने डॉक्टर से संपर्क करें।
और उसके बाद ही इस सिरप का यदि वो कहें तो इस्तेमाल करें, ना कहें तो ना करें। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज जो मैंने आपको Necfolic Forte syrup के बारे में जानकारी दी है वो आपको समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। तो आपसे अनुरोध है कि हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आने वाले हर नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। मिलेंगे फिर किसी दिन नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। आप अपना ख्याल रखिए, आप चुस्त तंदुरुस्त रहें, आपका परिवार स्वस्थ रहे, यही मेरी ईश्वर से कामना है। मिलेंगे फिर किसी दिन, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।